घरों में अक्सर देखा जाता है कि रसोई घर में या बाथरूम की जितनी भी टैप्स हैं, उसमें कभी-कभी पानी आना कम हो जाता है। उसके कई सारे कारण हो सकते हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा बड़ा कारण हमें देखने के लिए मिलता है और जिसके लिए हमें प्लम्बर की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि हम खुद घर की ही टिप्स एंड ट्रिक्स से पानी के फ़्लो को बढ़ा सकते हैं, तो आज मैं आपके साथ वही शेयर करने वाली हूँ। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ मीनू। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि नल के नोज़ल को हम किस तरह से साफ़ करें। नल का नोज़ल वो होता है, वो पार्ट है जहाँ से पानी बाहर निकलता है। ज़्यादातर नलों में इस हिस्से पर जाली लगी होती है ताकि पानी का बहाव एक जैसा आए। इस जाली में अक्सर कचरा जमा हो जाता है और अधिकतर मामलों में सिर्फ इसे ही साफ़ करने से आपका काम हो जाएगा। तो चलिए इसे किस तरह से साफ़ करना है वो हम सीख लेते हैं। इस जो नोज़ल है वो हमने निकाल दिया है। इस नोज़ल के अंदर एक रबड़ का पार्ट रहता है, इस तरह से उसे हम एक स्पून की हेल्प से निकाल लेंगे और इसके बाद इसके अंदर की जो फ़िल्टर है या जाली हम बोल सकते हैं, इसको भी हम निकाल देंगे। इसके पार्ट्स को हम अलग करेंगे, अलग-अलग करके अलग-अलग पार्ट्स को हम साफ़ करेंगे। ये आप देख सकते हैं, ये टैप का ही ऊपरी हिस्सा है, इसे भी हम साफ़ करेंगे। ये दोनों ही हिस्से प्लास्टिक के हैं, ठीक है। तो इसे क्लीन करने के लिए हम जिस क्लीनर का यूज़ करने वाले हैं वो जस्ट हम इसे टच करते ही ये पूरे इस फ़िल्टर को क्लीन कर देगा, ठीक है। तो वेट करते रहिए और देखते रहिए वीडियो को। अब मैंने एक कटोरी में यानी बाउल में एक पानी ले लिया है। इसमें मैं सारे के सारे जितने भी ये पार्ट्स हैं वो सारे पानी के अंदर डाल दूंगी। कुछ समय बाद ये सारी मिट्टी जो है वो पानी के अंदर आ जाएगी, ठीक है। तो सबसे महत्वपूर्ण काम जो हमारा है वो है फ़िल्टर यानी कि जाली को साफ़ करने का, क्योंकि जाली के छेद जो बंद हुए होते हैं उसके कारण ही पानी जो है वो कम आता है, ठीक है। तो इतने छोटे से काम के लिए हमें प्लम्बर को बुलाने की ज़रूरत नहीं है। ये अगर आप सीख लेंगे तो आप रोज़मर्रा खुद ही इसे क्लीन कर सकते हैं। वैसे तो रोज़मर्रा नहीं, एक महीने में एक बार भी आप साफ़ करेंगे तो बहुत अच्छे से आपका काम चल जाएगा। तो आप देखिए इस तरह से मैंने अलग-अलग पार्ट कर दिए हैं। कुछ पार्ट्स तो आपके फिंगर से ही साफ़ हो जाएंगे हल्का-हल्का रगड़ने से, कुछ पार्ट्स के लिए हमें ब्रश की हेल्प की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो ब्रश से आप रगड़ते हुए इसे और दब, जो फ़िल्टर की जाली है उसको भी हम ब्रश से ही साफ़ करेंगे, क्योंकि फ़िल्टर की जाली ब्रश से ही साफ़ होगी। और ब्रश को दबाते हुए हम इसे साफ़ करेंगे ताकि ब्रश के जो दांत हैं वो जाली के अंदर जाएं और जाली अच्छे से साफ़ हो जाए, ठीक है। अगर इस तरह से फ़िल्टर आपकी जाली जो है वो साफ़ हो जाती है, टैप की जाली, तो ठीक है। अगर नहीं होती है तो अब हम क्लीनर का यूज़ करेंगे, उस क्लीनर से फटाफट से ये जाली क्लीन हो जाएगी।
ये दिक्कत अक्सर घरों में देखने के लिए मिलती है, इसीलिए मैंने इसका वीडियो बनाया ताकि हर महिला, हर गृहिणी इस काम को कर सके, उसे किसी बाहर के व्यक्ति या अपने हस्बैंड की या किसी की भी ज़रूरत ना पड़े इसे क्लीन करने के लिए। तो आप पानी की कंडीशन भी देख सकते हैं, पानी कितना गंदा हो चुका है, यानी कितनी गंदगी थी इसमें। अब हम इस फ़िल्टर को साफ़ करने के लिए, क्योंकि ये प्लास्टिक का है, इसीलिए हम इसे आ, एक सबसे पहले प्लास्टिक का ढक्कन लिया है मैंने, ठीक है। प्लास्टिक के ढक्कन के ऊपर ही मैंने इस फ़िल्टर को रख लिया है। स्टील के ऊपर हम हार्पिक को नहीं डालेंगे, अदरवाइज़ स्टील की आपकी कटोरी या कुछ भी आप यूज़ कर रहे हैं वो काला पड़ जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसमें एसिड रहता है। तो आप इसे एक ब्रश की हेल्प से इस तरह से रगड़ते हुए इस जाली को साफ़ कर लीजिए। हार्पिक की हेल्प से जितना भी इसमें कचरा फंसा है इस जाली में वो खुद ब खुद क्लीन हो जाएगा। हल्का सा ब्रश हम रगड़ेंगे, ठीक है, क्योंकि ये प्लास्टिक का है इसीलिए हम इसमें हार्पिक का यूज़ कर रहे हैं। अगर ये स्टील का होता तो हम इसमें हार्पिक का यूज़ नहीं करते, क्योंकि उससे जंग लगने के चांसेस हो सकते थे, ठीक है। तो अब इसे अच्छे से हम रगड़ते हुए साफ़ कर लेंगे। जितना भी इसमें बाकी रबड़्स वगैरह थे वो मैंने पहले ही साफ़ कर दिए हैं और पानी की हालत भी आप देख सकते हैं, बहुत गंदा पानी हो चुका है। तो ये फ़िल्टर की जाली जो है वो मैंने इस ब्रश की हेल्प से काफ़ी अच्छे से क्लीन कर दी है। ये जो हार्पिक है ये बहुत ही काम की चीज़ है। आप इसे जितने भी वॉश बेसिन के में की टैप्स होते हैं उसमें भी कई बार पानी आना कम हो जाता है, तो वहाँ पर भी हम इस हार्पिक का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ये पूरा एक तरह से क्लीनर का काम करता है। तो इस तरह से आप हार्पिक की हेल्प से जो फ़िल्टर है नोज़ल का उसे आप अच्छे से साफ़ कर सकते हैं। इसके बाद आप देखेंगे इतनी अच्छी क्लीनिंग हो जाएगी हार्पिक से कि पानी इतने आपके फ़्लो से आने लगेगा, आप खुद खुश हो जाएंगे और आप सोचेंगे कि ये मैंने पहले क्यों नहीं किया। तो ये बहुत ही इजी है, इजी वर्किंग है इसकी। तो हल्का सा आप हार्पिक डाल के इसे ब्रश की हेल्प से अच्छे से रगड़िए और फ़िल्टर की जाली जो वो अच्छे से क्लीन हो जाएगी। इसके बाद हमने क्या करना है, जब ये बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएगा इसके बाद हम एक बार पानी से भी इसे साफ़ कर लेंगे। इन सारे पार्ट्स को एक बार पानी से साफ़ करने के बाद, अच्छे से साफ़ करने के बाद हम इन सारे पार्ट्स को दोबारा से टैप के अंदर अच्छे से दोबारा से लगा देंगे, ठीक है। सारे पार्ट्स को नोज़ल में हम फिट करेंगे। सबसे पहले जो हमने फ़िल्टर से रबड़ निकाला था उसे हम फ़िल्टर की जाली में फ़िट करेंगे और इस चीज़ का ध्यान रखना है आपने कि किस तरह से आपने फ़िल्टर की जाली अंदर से निकाली थी नोज़ल के, और उसके बाद क्योंकि आपने फिट भी करना है तो वो आपको अच्छे से आना चाहिए। तो एक बार आप निकालते टाइम इस चीज़ का ध्यान रखिए कि कहाँ पर कौन सी चीज़ है, ठीक है। जैसे कि फ़िल्टर जो है वो नोज़ल के एकदम नीचे रहता है, ठीक है, उस सबसे लास्ट में जो है वो रबड़ रहता है। तो इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है किस तरह से आप पार्ट्स को अलग कर रहे हैं, क्योंकि उस पार्ट्स को आपने उसी तरह से जोड़ना भी है। तो आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने पहले फ़िल्टर की जाली नीचे लगाई और उसके बाद ये रबड़ मैंने उसके ऊपर लगा दिया। ये रबड़ इसमें लगाने के बाद जो है अब हम इसे टैप में फिट कर देंगे। तो ये टैप है, अब हम इसे लगाते हैं और उसके बाद हम फ़्लो देखेंगे पानी का बढ़ा या नहीं बढ़ा। अच्छे से मैंने इसे घुमा दिया है। अच्छे से लगाने के बाद मैं जो है टैप ऑन करती हूँ और आप पानी का फ़्लो देखिए। काफ़ी अच्छे से नोज़ल की फ़िल्टर क्लीन हो चुकी है। अब पानी का फ़्लो जो है पहले से काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। पहले का पानी का फ़्लो इस तरह से था, आप देखिए पहले इतना कम पानी आ रहा था और अब पानी का फ़्लो काफ़ी अच्छे से बढ़ चुका है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल भी सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट्स आपको मिलते रहें। Thank you so much, bye bye.